नमस्ते प्यारे बच्चों, मैं नीरज आपका स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, उंगलियों के जादू के बाद अब समय है एक खेल का। अब खेल है तो इसके खिलाड़ी भी तो होंगे ना। तो आइए बुलाते हैं दो खिलाड़ियों को, जिनके नाम है किशोर और Nitya. Hello Kishore, hi Nitya.
Hello. Hi.
आज हम एक खेल खेलेंगे।
कौन सा खेल?
कैसा खेल?
खेल नहीं यह ऐसा वैसा, इसके लिए चाहिए हमें पासा। पासा फेंको, बिंदु गिनो, जोड़कर बिंदु स्कोर लिखो। तो खेल खेलना शुरू करें।
हाँ।
तो पहले मैं ये पासे किशोर को देती हूँ। किशोर, आपके पास दो पासे हैं। आपको दोनों पासों को एक साथ फेंकना है और दोनों पासों पर आए बिंदुओं को जोड़ना है। जोड़कर जो संख्या मिलेगी वही आपका स्कोर होगा और जिसका स्कोर अधिक होगा वह जीत जाएगा। अच्छा है ना खेल?
हाँ।
तो शुरू करें।
हाँ।
तो मैं ये पासे देती हूँ किशोर को। अरे वाह, तो किशोर को मिले हैं कुछ बिंदु। किशोर, आप हमें गिनकर बताएंगे कि कुल कितने बिंदु हैं?
एक, दो, तीन, चार, पाँच।
पांच। और दूसरे पासे पर अगर हम कहें कि कुल बिंदु कितने हैं, जोड़कर बताइए।
एक। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः।
तो किशोर को मिले छह बिंदु, यानी आपका स्कोर हुआ छह। अब बारी है नित्या की। नित्या, आप तैयार हैं?
हाँ।
ये लीजिए। अरे वाह, नित्या ने भी दोनों पासे फेंके। नित्या, आप जोड़कर बताइए आपको कुल कितने बिंदु मिले?
एक, दो, तीन, चार, पाँच।
आपको मिले पांच बिंदु। तो हम नित्या के सामने लिखेंगे स्कोर पांच। तो इस पारी में किसका स्कोर ज्यादा हुआ?
मेरा।
बिल्कुल ठीक, किशोर के आए थे छह बिंदु और नित्या के पांच। तो किशोर हुए इस पारी के विजेता। क्या आप दोनों अगली पारी के लिए तैयार हैं?
हाँ।
हाँ।
चलिए अब दूसरी पारी शुरू करते हैं। तो किशोर, अब पासे फेंकने की बारी आपकी है।
तो किशोर ने फेंकी दोनों पासे। अब किशोर, आप गिनकर बताइए कि कुल बिंदु कितने हैं?
एक दो। एक दो।
अगर हम आपसे पूछें कि दोनों पासों पर कुल मिलाकर कितने बिंदु हैं?
एक दो तीन चार।
बिल्कुल ठीक। तो हम किशोर के प्राप्तांक यानी स्कोर लिखेंगे चार। तो अब पासे फेंकने की बारी किसकी है?
मेरी।
हाँ नित्या, तो अब आप पासे फेंकेंगी। आइए देखते हैं कि नित्या के पासों पर कितने बिंदु हैं।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात।
तो नित्या के प्राप्तांक हैं सात। बताइए, इस पारी में विजेता कौन है?
मैं, क्योंकि मेरे सात अंक हैं।
कैसे? और किशोर के कितने अंक थे?
चार।
बिल्कुल सही, किशोर के थे चार अंक और नित्या के सात अंक। और हम विजेता के नाम के आगे चिन्ह लगाएँगे, तो इस बार चिन्ह लगेगा नित्या के नाम के सामने। तो इस पारी की विजेता है नित्या। क्या हम हम दोनों के लिए ताली बजाएं? तो बच्चों, आप भी यह पासे का खेल अपने घर पर अपने दोस्तों या भाई बहन के साथ खेल सकते हैं। आपको चाहिए दो पासे, उन्हें फेंकिए, बिंदुओं को जोड़िए और स्कोर पता कीजिए। तो अब समय है हमारी अगली गतिविधि का, जिसका नाम है मोती और लड़ियां। आप दोनों को दी गई संख्याओं के अनुसार लड़ियों में पिरोए हुए मोतियों में रंग भरना है और फिर रंगीन मोतियों को गिनकर खाली जगह में लिखना है। तो पहले कौन करेगा?
मैं।
तो किशोर से शुरू करते हैं। किशोर, आप इधर देखिए, कितने मोतियों में रंग भरा हुआ है?
तीन।
आपको कितने और मोतियों में रंग भरना है?
चार।
बिल्कुल सही। तो आप चार और मोतियों में रंग भरिए। बच्चों, आप देख सकते हैं तीन जमा चार, तीन मोतियों में रंग भरा हुआ है और चार मोतियों में रंग भरना है और उसके बाद जोड़कर लिखना है कि कुल कितने मोतियों में रंग है। किशोर, आप मुझे बता सकते हैं कि अब इस लड़ी में कुल कितने रंगीन मोती हैं?
एक दो तीन चार पाँच छ सात।
सात। तो आप खाली जगह में लिखेंगे सात। लिखिए।
अरे वाह, आपने कितना सुंदर रंग भरा है। तो अब बारी है नित्या की। नित्या, क्या आप बता सकती हैं कि दूसरी लड़ी में कितने मोतियों में रंग है?
चार,
बिल्कुल ठीक। आपको कितने और मोतियों में रंग भरना है?
दो,
बिल्कुल ठीक। तो अब आप दो और मोतियों में रंग भर सकते हैं। तो बच्चों, आपने देखा कि सवाल के हिसाब से ही नित्या मोतियों में रंग भर रही है। तो नित्या, अब कुल कितने मोतियों में रंग है?
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः।
तो छह मोतियों में अभी रंग है। अब आप खाली स्थान में क्या लिखेंगे?
छः।
लिखिए। तो बच्चों, आपने देखा चार जमा दो हुए छह और वही नित्या ने खाली जगह में लिखा है। तो किशोर और नित्या, आप बची हुई लड़ियों में रंग भरेंगे। और बच्चों, आप आप भी अपनी पाठ्यपुस्तक में इसी तरीके से लड़ियों के मोतियों में रंग भरेंगे। आप दोनों का मेरे साथ खेलने के लिए धन्यवाद। बाय।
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 खेलने और रंग भरने के बाद अब समय है कूदने का। आइए इस संख्या सीढ़ी पर कूदते हैं और संख्याओं का जोड़ पता करते हैं। इस लड़की ने पहली बार में चार संख्याओं तक कूदा और उसके बाद उसने दो संख्या तक और कूदा। तो बच्चों बताओ, अब वह किस संख्या पर पहुंच गई है? चार और दो कितने हुए? आइए गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। तो चार और दो हुए छः। अब यह लड़की छह अंक पर पहुंच गई है। बच्चों, इसी तरीके से आप बाकी के सवाल भी हल कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, अब तक हमने चित्रों को गिनकर संख्याएं लिखना सीखा और संख्याओं को जोड़कर उनका चित्र बनाया, उंगलियों पर गिनकर जोड़ा और पासे की सहायता से जोड़ना सीखा, मोतियों से जोड़ना सीखा। इसका मतलब जोड़ने के भी कई तरीके हो सकते हैं। आइए अपने तरीके से जोड़ने का एक और उदाहरण देखते हैं। अब्दुल और रेहाना दो बच्चे हैं, घर पर बैठकर वो कुछ सवाल कर रहे हैं। आइए इन जोड़ने के सवालों में उनकी मदद करते हैं। रेहाना ने दोनों संख्याओं को एक के नीचे एक लिखा है, दो और तीन। अगर हम जोड़ेंगे दो और तीन तो कितना आएगा? आइए गिनकर देखते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो दो और तीन को रिहाना ने जोड़ा और उसका उत्तर आया पाँच। अब अब्दुल की बारी है। अब्दुल ने दो और तीन को एक के बराबर एक लिखा। आइए अब इन दोनों को जोड़कर देखते हैं। दो और तीन, दो के बाद गिनेंगे तीन, चार और पाँच, तो इसका भी जवाब आया पाँच। तो बच्चों, आपने देखा दोनों ने अलग तरीके से जोड़ा, लेकिन फिर भी दोनों का जवाब एक ही आया, वो था पाँच। बच्चों, आप भी इसी तरीके से इन सवालों को हल कर सकते हैं और मुझे पूरा यकीन है कि अब आप संख्याओं को जोड़ना सीख गए हैं। चलिए अब कुछ नया करते हैं। आप इस गोल चक्र में देखिए और बताइए कि बीच में कौन सी संख्या लिखी है। सोचिए, बिल्कुल ठीक, बीच में आठ लिखा है। आपको आठ से छोटी संख्याओं के ऐसे जोड़े सोचने हैं जिन्हें जोड़ने पर आठ प्राप्त हो। चलिए एक से शुरू करते हैं। एक में सात जोड़ेंगे तो बनेंगे आठ। अब अगली संख्या देखिए, दो। दो में जोड़ा छः तो भी बनेंगे आठ। अब अगली संख्या तीन। तीन और पाँच को जोड़ें तो भी मिलेगा आठ। अब अगली संख्या होगी चार। चार में क्या जोड़ें जो हमें आठ मिले? सोचो सोचो। जी हाँ, चार में चार जोड़ेंगे तो मिलेंगे आठ। इसी तरह अगर पाँच में जोड़ेंगे तीन तो भी बनेंगे आठ। अब बारी है संख्या छः की। सोचो, छः में हम कितना जोड़ें जो उत्तर आठ मिले? हम्म, सोचिए। अगर आपने दो कहा तो ये बिल्कुल सही है। अंत में सात और एक हुए आठ। इस तरह यह चक्र पूरा हुआ। बच्चों, इसी तरीके से आप बाकी के चक्र भी पूरा कर सकते हैं। ये सब आपके अभ्यास के लिए हैं। इन्हें कीजिए और अपने दोस्तों के साथ मिलकर जांचिए। बच्चों, अब समय है दोहराने का। तालिका में पहले भाग में दी गई संख्याओं को जोड़िए और उन्हें उनके जोड़ से मिलाइए। अब इस संख्या को बनाने वाले जोड़े को तीसरे भाग से ढूंढकर उससे भी मिलाइए। जैसे छः और तीन जोड़े तो कितना मिलेगा बताइए। चलिए गिनकर देखते हैं। छः और एक, दो, तीन। बताइए कितना बनेगा? गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नौ। तो छः और तीन को हमने जोड़ा तो मिला नौ। तो हम इसको इससे मिलान करेंगे। अब पाँच में चार जोड़ें तो कितना मिलेगा? आइए देखते हैं। पाँच और चार। गिने। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। पाँच और चार को भी जोड़ा तो मिला नौ। तो मतलब नौ का मिलान हम पाँच और चार से करेंगे। इसी तरीके से हम बाकी के सारे सवाल हल करेंगे। तो मिलान के बाद अब समय है एक कहानी का। यह कहानी है दो बच्चों की, राघव और सरिता। राघव के पास हैं चार शंख और सरिता के पास पाँच शंख हैं। तो बताओ, दोनों के पास कुल मिलाकर कितने शंख हैं? क्या करना होगा? गिनना होगा? चलिए गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। तो उनके पास कुल मिलाकर हैं नौ शंख। इसी तरीके से आप बाकी की कहानियां भी पढ़िए और उनका उत्तर लिखिए। बच्चों, अब समय है अपने बस्ते में झांकने का। आपको पता है कि आपके बस्ते में कितनी पुस्तकें हैं और आपके मित्र के बस्ते में कितने पुस्तकें हैं? अगर दोनों की पुस्तकों को जोड़ दें तो कुल कितनी पुस्तकें होंगी? आपको खुद पता लगाना है। मान लो मेरे बस्ते में है दो पुस्तकें और मेरे मित्र के बस्ते में भी दो पुस्तकें, तो कुल कितनी पुस्तकें होंगी? गिनकर बता सकते हैं? एक, दो, तीन और चार। तो हम दोनों के बस्ते की कुल मिलाकर हुई चार पुस्तकें। इसी तरीके से आप पेंसिल भी देख सकते हैं, उन्हें जोड़ सकते हैं। इसके अलावा आप अपने बस्ते में रखी कॉपियां भी देख सकते हैं। आप दोनों को जोड़ कीजिए और पता लगाए कि कुल कितनी कॉपियां हैं। तो बच्चों, आज हमने इतने सारे तरीके सीखे जोड़ने के, कभी उंगलियों पर, कभी पासों से और कभी कूद कर। आप कोई भी तरीका अपना सकते हैं जोड़ने का। तो इसी तरीके से आप अभ्यास करते रहिए और जोड़ सीखते रहिए। इसी के साथ मैं नीरज आपसे अलविदा लेती हूँ। नमस्कार।